नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel civil execution में। यहाँ प्रैक्टिकल नॉलेज के ऊपर ये वीडियो बनाई जा रही है कि आप कहीं भी जाते हैं दोस्तों, जैसे जर्नी तो आपने की होगी, बहुत सारे कंस्ट्रक्शन रोड आपने देखे होंगे जो कंक्रीट के बने होते हैं या फिर एक तो बिटुमिनस कोटिंग के बने होते हैं। Specially for the concrete road के लिए यहाँ पे वीडियो बनाया जा रहा है दोस्तों कि क्या प्रैक्टिकल आपको problem आ सकती है, कैसे उस problem से बाहर जाया जा सकता है, कौन सी चीजें इन्वॉल्व होती हैं या क्या क्या मेथड इसमें यूज किया जाता है। और साथ ही साथ ये जरूर आपको पता है कि आपने कहीं पढ़ा भी होगा या फिर जो काम कर रहे हैं उन्होंने काम भी किया होगा, पैनल बाय पैनल रोड को कंस्ट्रक्ट किया जाता है और अल्टरनेटिव पैनल कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं। ये एक छोटी सी बात थी दोस्तों, ऐसा तो नहीं कि केवल ये ऐसे ही कंक्रीट कर दी जाती है जो पैनल वाइज है, केवल आया कंक्रीट फिल कर दिया काम खत्म। हैवी ड्यूटी रोड के लिए भी या फिर जो पेमेंट होती है उसके लिए भी बहुत सारे अरेंजमेंट करने पड़ते हैं, बहुत सारे डिजाइन होती हैं, इनमें क्या क्या इन्वॉल्व होता है। जैसे एक सेल्टेक्स बोर्ड का मैंने यूज बताया था, और इस वीडियो में दोस्तों इनके आपस में बॉन्डिंग के बारे में बताया जाएगा कि इनमें आपसी बॉन्डिंग कैसे करते हैं, क्या अरेंजमेंट होता है, कैसे डिजाइन किया जाता है और उनको फिक्स करते समय प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स क्या आती हैं। मेनली ये दो तरीके आज आपको इस वीडियो में पता चलने वाले हैं दोस्तों। और वीडियो जरूर पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, क्योंकि आपको बहुत सालों का एक्सपीरियंस आप कुछ मिनटों के वीडियो में सीख सकते हैं दोस्तों। देर न करते हुए वीडियो शुरू करते हैं। प्रॉपरली रोड में यदि देखा जाए दोस्तों तो दो डायरेक्शंस होते हैं, लॉन्गिट्यूडनली डायरेक्शन होता है, क्रॉस सेक्शन डायरेक्शन होता है। लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन को प्रॉपर जब आप कंक्रीट करने जाते हैं तो एक जैसे ये पैनल कास्ट किया तो फिर इसको करते हैं, फिर इसको करते हैं, बीच के आप छोड़ के रखते हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे कुछ बार्स भी लगे होते हैं, एज पर ड्राइंग आपको शो कर रखा होता है या फिर कहीं आपके स्पेसिफिकेशन में दिया होता है। और इस तरफ के जो बार लगे होते हैं दोस्तों, इनका डाया या तो 32 mm डाया होता है या फिर 40 mm डाया होता है, एज पर डिस्क्राइब होता है वो डिजाइन के हिसाब से। और लॉन्गिट्यूडनली डायरेक्शन में भी बार्स लगे होते हैं दोस्तों। अब ये दोनों बार को कहते क्या हैं, लगाते कैसे हैं, दोनों में क्या डिफरेंस है, क्या डाया डिफरेंस है, ये दोनों पिक आपको दिख रहा होगा दोस्तों कि ये देखिए एक नॉर्मल टोर बार ऐसे लगा दी गई है जो कि छोटे डाया की है, और इसमें देखिए कितना मोटे डाया की बार्स लगाई गई हैं। ये क्रॉस सेक्शनली लगता है, मीन्स जैसे रोड यदि आप कह सकते हैं कि इस तरह से लॉन्गिट्यूडनली है और बीच में सेंटर से इस तरह से पैनल यदि कट किए गए हैं तो जो मोटी रॉड है वो क्रॉस सेक्शनली पैनल को जोड़ने के लिए लगाई जाएगी दोस्तों, जिसको dowel bar कहते हैं। मीन्स इसका डायरेक्शन लॉन्गिट्यूडनली होगा, लेइंग करने के लिए लॉन्गिट्यूडनली, बट ये जो क्रॉस सेक्शनल पैनल्स हैं ये उनके लोड को बियर करने के लिए लगाया जाएगा दोस्तों।
और यहाँ पतले डाया का जो देख सकते हैं इनको टाई बार बोलते हैं। ये लॉन्गिट्यूडनली लगाए जाते हैं दोस्तों। इनका डायरेक्शन क्रॉस सेक्शनली होता है और जो लॉन्गिट्यूडनल जॉइंट होता है रोड का, मीन्स जो बीच वाला जॉइंट है, उसमें इनको लगाया जाता है। अब डिपेंड पड़ता है कि ये लगाते क्यों हैं या फिर पर्पस क्या है। सबसे पहला कि देखिए दोस्तों, यदि लॉन्गिट्यूडनली रोड का जो सेक्शन होता है, जब भी कोई मूवमेंट होता है तो लेटरल मूवमेंट होती है और मूवमेंट की वजह से इनमें जो स्ट्रेन पैदा होता है या फिर जो स्ट्रेस आप कह सकते हैं वो रोड के लॉन्गिट्यूडनली रहता है। इसलिए जितने भी क्रॉस सेक्शन पैनल्स हैं उनमें dowel bar लगाए जाते हैं और इवन लॉन्गिट्यूडनली डायरेक्शन में जो बार लगाए जाते हैं वो टाई बार लगाए जाते हैं। टाई बार का काम केवल ये सारे पैनल्स को केवल स्टैटिक रखना है दोस्तों, जबकि इवन dowel bar लोड भी डिस्ट्रीब्यूट करता है कि इस पैनल के लोड को नेक्स्ट पैनल के लोड को डिस्ट्रीब्यूट करेगा। और यहाँ से जो ज्वाइंटिंग होती है दोस्तों, ज्वाइंट के पास काफ़ी सारा प्रोटेक्शन होता है इस डॉवेल्स बार की वजह से। Dowel bar लगाने के बाद यहाँ पेंटिंग की भी होती है दोस्तों, जैसे कहीं भी आपके डिस्क्रिप्शन में जो दे रखा होगा या तो ड्राइंग के डिस्क्रिप्शन में या फिर स्पेसिफिकेशन में, वहाँ पे कौन सी पेंटिंग है या फिर कहीं कहीं बिटुमिनस पेंटिंग भी होती है दोस्तों। और इस तरह से बिटुमिनस कोटिंग करते हुए सेकंड पैनल के भी शटर को फिक्स किया जाता है। सेकंड पैनल के शटर को फिक्स करके dowel bar लगाई जाती है। फिर हाफ को पेंटिंग किया जाता है, भले बिटुमिनस पेंट हो या कुछ भी हो, और लॉन्गिट्यूडनली साथ साथ जो भी dowel आते हैं उनको टाई बार को भी लगा दिया जाता है। अब यहाँ पे एक केस ये आता है, जब आप शटर लगा देते हैं तो ये प्रॉपर हॉरिजॉन्टल नहीं रह पाते किसी एक लेवल पे। उस कंडीशन पे आपको क्या करना पड़ता है दोस्तों कि जब आप शटर फिक्स कर देते हैं, शटर फिक्स करने के बाद dowel bar लगा देते हैं, बार लगाने के बाद आपको बैक साइड में एक रेनफोर्समेंट से आपको टेंजेंशियली इसको बांध देना चाहिए। और जब आप अंदर भी और बाहर भी दो बार से बांध देंगे तो ये बिल्कुल हॉरिजॉन्टल होगी और सारी एक लाइन में होगी। और इसके एक लाइन में होने से आपके लिए ये सुविधा होगा कि आपकी डिजाइन वॉइड नहीं होगी या फिर जिस वर्क के लिए आप इसको लगा रहे हैं वो प्रॉपर वर्क करेगा। सेकंड थिंग आती है कि जब आप शटर लगाते हैं तो होता क्या है कि इसकी शटरिंग में आप न्यू शटर मेक करते हैं, मेक करने के बाद इसको होल करते हैं, होल करने के बाद इस रॉड को लगाते हैं। तो कभी कभी दोस्तों जब होल हो जाती है शटरिंग में तो वो शटरिंग ज़्यादातर टिकती नहीं है। तो ज़्यादातर कोशिश ये आप किया करिए कि जैसे ग्रुप टाइप का शटर आप तैयार करें तो ज़्यादा बेटर हो। जैसे इस टाइप का यदि ग्रुप टाइप का आप शटर आपने तैयार कर लिया, इसमें आपने रॉड फिक्स कर दिया पैकिंग के लिए, जो भी आप हैसन क्लॉथ दे सकते हैं या फिर कोई सीमेंट और ग्रीस का पेस्ट लगा सकते हैं, उसके लिए पेस्ट लगा के आप इसको पैक कर दें और ऊपर से एक और अलग से शटर बना के रखें जिससे कि इसकी पैकिंग कर दें। तो इससे क्या होगा कि आपका जो शटर है वो लंबे टाइम पे चलेगा, उसका आप रिपीटेशन भी ज़्यादा ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें थी दोस्तों इस वीडियो में। और इस तरह से आप देख सकते हैं कि dowel का लोड ट्रांसमिशन वर्क कैसा है या फिर टाई बार का पर्पस क्या है। और इस वीडियो में दोस्तों इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो में बने रहने।